Now formation of coelom coelom का फॉर्मेशन कैसे होगा? तो अपन ने पढ़ लिया था पहले मीजोडर्म फॉर्म हो गई थी मीजोजेनेसिस हो गया था मीजोडर्म कहाँ बनती है? एक्टोडर्म एंडोडर्म के बीच में। ये है आर्केंटेरोन की कैविटी इसके चारों तरफ़ क्या होगी? एंडोडर्म होगी और बॉडी की वो जो मेन वॉल है वो क्या होगी? एक्टोडर्म होगी। इसके बीच में ये बन गई थी मेसोडर्म की लेयर। मेसोडर्म ने क्या था? पाउचेस थे, जिसके अंदर कैविटी थी। कितने कितने थे? थ्री पेयर्स थे। एक तो था एपीमियर, मेसोमियर एंड हाइपोमियर। इनके बीच में कैविटी है। और ये जो लेयर है, ये क्या है? मेसोडर्म की लेयर है। तो जो सिलोम बनती है, जो यानी जो मेन बॉडी कैविटी है, जिसके अंदर फिर अपने सारे ऑर्गन्स होते हैं, लंग्स होते हैं, हार्ट होता है, वो कैविटी बॉडी की है, बीच की अंदर की जगह, वो कैसे बनेगी? जहाँ पे सारी चीज़ें फिर अंदर फॉर्म होंगी, तो वो बनेगी हाइपोमियर से। पहले तो ये हाइपोमियर्स जो है, इनके अंदर की कैविटी जो है ये बड़ी हो जाएगी। अब इस कैविटी को क्या कहेंगे अपन? स्प्लेंकोनोसील, ठीक है, ये बन जाएगी। फिर ये और बड़ी हो जाएगी और ये दोनों तरफ की है, ये आपस में मिल जाएगी और इसका शेप कैसे हो जाएगा? यू शेप हो जाएगा, ऐसे फैल जाएगी। कैसे बन जाएगी? यू शेप की। अब इसको क्या कहेंगे अपन? सीलोम। ये जो कैविटी है ये सीलोम है। अब सीलोम के चारों तरफ दो लेयर्स होंगी, एक तो अंदर की तरफ ये वाली लेयर होगी मेसोडर्म की, एक बाहर की तरफ ये वाली लेयर होगी मेसोडर्म की। ये वाली जो लेयर है इसको कहेंगे अपन विस्रल लेयर, ठीक है, और ये वाली जो लेयर है इसको कहेंगे पेराइटल लेयर। जो बॉडी वॉल की तरफ है, एक्टोडर्म की तरफ है ये तो पेराइटल, और जो अंदर की तरफ है ये वाली विसरल लेयर। और ऐसे मेसोडर्म से जो बनती है, मेसोडर्म है उसके बीच में कैविटी बन गई ऐसे। इस तरह के जो सिलोम है उसको कहते हैं शाइजो सील, यानी फ्रॉग में कौन सी सिलोम होती है? शाइजो सील होती है, ठीक है। ऐसे सिलोम का फॉर्मेशन हो जाएगा। Now post neural और प्री हैचिंग एम्ब्रियो। अब कहाँ तक तो डेवलपमेंट हो गया, सिलोम तो फॉर्म हो गई, न्यूरुला बन गया था, उस न्यूरुला बनने के बाद मीजोडर्म बन गई थी, उसके बाद सिलोम बन गई। अब न्यूरुला बनने के बाद से लेकर हैचिंग से पहले तक, पोस्ट न्यूरल यानी न्यूरुला बनने के बाद से लेकर हैचिंग यानी एग से लार्वा के निकलने के पहले तक, प्री मीन्स पहले तक एम्ब्रियो का डेवलपमेंट कैसे होगा। अब एम्ब्रियो पहले तो कैसा था, गोल था, बॉल जे, बॉल जैसा था। अब क्या होगा, वो थोड़ा लंबा होने लगेगा, थोड़ा लंबा हो जाएगा। और उसकी आगे वाले, एक होगा उसके आगे वाला पार्ट, एक होगा उसकी पीछे वाला जो पार्ट बनाएगा, एक हेड पार्ट होगा, एक टेल पार्ट होगा। तो हेड पार्ट पे क्या बन जाती है, एक चपटी सत्ता या उभार सा बन जाता है, जिसको कहते हैं गिल प्लेट, ठीक है।
तो यहाँ पे आगे की साइड पे ये बॉडी का आगे वाला पार्ट होगा। लंबा हो गया एक तो एम्ब्रियो बॉल जैसा था, अब कैसा हो गया? लंबा हो गया। ये इसका एंटीरियर पार्ट होगा, ये इसका पोस्टीरियर पार्ट होगा। ये हेड बनाएगा, ये क्या बनाएगा? टेल पार्ट बनाएगा। इसके आगे की तरफ़ भी क्या एक पिट है या गड्ढा सा है ये, और इसके पीछे की साइड पे भी एक गड्ढा सा है ये। ये जो पीछे की साइड पे इसको कहेंगे प्रोक्टोडियल पिट, और ये आगे की साइड पे है इसको कहेंगे स्टोमोडियल पिट। स्टोमोडियल पिट से तो डेवलप होगा माउथ, और प्रोक्टोडियल पिट से आगे जाके डेवलप होगा एनस। और प्रोक्टोडियल जो पिट है इसके बाद का जो पार्ट है, ये जो उभरा हुआ पार्ट है, ये आगे क्या बनाएगा? टेल बनाएगा। इसको क्या कहेंगे अभी? ये टेल बड। ये क्या है? टेल बड। ये आगे जाके बनाएगा टेल। और यहाँ पे प्रेजेंट है आगे वाले पार्ट पे गिल प्लेट प्रेजेंट है। अब गिल प्लेट के गिल्स का होंगे आगे वाले साइड पे इस इस जगह पर होंगे गिल, गिल्स। इसके ऊपर गिल प्लेट की, तो गिल प्लेट भी यहीं होगी। गिल प्लेट के ऊपर क्या होती हैं? थ्री उभार दिखते हैं अपन को, तीन उभार उभरी हुई जगह दिखती है, जो क्या है आगे जाके क्या बनाएँगे? गिल आर्क्स बनाएँगी। ठीक है, इस टाइम पे जो एम्ब्रियो कितने पार्ट्स में डिवाइड हो गया? थ्री पार्ट्स में। एक तो है हेड वाला पार्ट, इसका आगे वाला, एक ही इसका ट्रंक या धड़ वाला पार्ट, और एक ही इसका टेल वाला पार्ट पीछे वाला। इसमें मायोटोम्स बने हुए दिखेंगे धड़ वाले पार्ट में और ट्रंक वाले पार्ट में। मायोटोम्स किससे डेवलप हुए थे? एपिमियर्स से डेवलप हुए थे, वो दिखेंगे। अब क्या है, सिर्फ की अधर सल पर नीचे की तरफ हेड वाला जो पार्ट है उसके नीचे की तरफ क्या होता है, एक सकर प्रेजेंट होता है, यू शेप का सकर प्रेजेंट होता है, जिसको कहते हैं ओरल सकर या फिर वेंट्रल सकर। इसके अंदर होती हैं स्पेशल ग्लैंड्स जो किसका सिक्रेशन करती हैं, म्यूकस का सिक्रेशन करती हैं, और उनको कहते हैं सीमेंट ग्लैंड्स। आगे जाके जब हैचिंग होगी, जब वो जो लार्वा है वो एग से बाहर निकलेगा तो कौन हेल्प करती हैं, ये सीमेंट ग्लैंड्स ही हेल्प करती हैं। अब आर्केंटेरोन क्या हो गई, आर्केंटेरोन जो कैविटी थी उससे क्या बन जाएगी, पूरी एलिमेंट्री कैनाल बन जाएगी, जो आगे किससे कनेक्टेड हो जाएगी बाद में, स्टोमोडियम से और पीछे प्रोक्टोडियम से, यानी कंप्लीट होगी। और सोमाइट्स जो थे, जो एपिमियर से डेवलप हुए थे, वो क्या बना लेंगी, बॉडी की मसल्स बना लेंगी। और इसके बाद जब डेवलपमेंट हो जाएगा लार्वा का, तब वो हैचिंग हो जाएगी, वो एग से बाहर निकल जाएगा।